25 दिसंबर 1927 को बाबा साहब ने मनुस्मृति का दहन किया, जिसकी आज नब्बेवीं वर्षगांठ है। इस मौके पर हमें क्या संकल्प लेना चाहिए? आज से नब्बे वर्ष पहले महाड़ में मेहनत कश दलितों ने एक बगावत शुरू की थी। इसकी शुरुआत 19-20 मार्च 1927 को बहिष्कृत सम्मेलन से हुई थी, लेकिन वास्तव में इस सम्मेलन का विचार आर बी मौर्य ने मई 1924 में पेश किया, जिन्हें बाद में कॉमरेड आर बी मौर्य के नाम से जाना गया। इस सम्मेलन में डॉक्टर बी आर अंबेडकर को उनकी अकेडमी उपलब्धि के लिए सम्मानित करने की योजना बनाई गई थी। तीन वर्षों की तैयारी के बाद 19-20 मार्च 1927 को महाड़ में यह सम्मेलन हुआ और सम्मेलन की समाप्ति के ठीक पहले अनंत विनायक भाई चित्रे के प्रस्ताव पर यह निर्णय लिया गया कि सभी एकत्र लोग साथ जाकर बोले प्रस्ताव को लागू करें और चवदार तालाब से पानी पिए। बोले प्रस्ताव को महाड़ ने नगर निगम के पास कर दिया था, जिसके अनुसार सभी सार्वजनिक जल भंडार दलितों के लिए खुले होंगे। 20 मार्च 1927 को दलितों ने चवदार तालाब से पानी लेकर पिया। जुलूस की अनुवाई डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की। इसके बाद वापस लौटते दलितों पर जातिवाद, ब्राह्मणवादी गुंडा ताकतों ने हमले किए। मेहनतकश और जुझारू दलितों हजारों की तादाद में महाड़ में मौजूद थे और इन हमलों का जवाब देना चाहते थे, मगर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने उन्हें ऐसा करने से रोक दिया और कानून के दायरे में रहकर काम करने का निर्देश दिया। इसके बाद 25 दिसंबर 1927 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में चवदार तालाब से फिर से पानी लेने के लिए सत्याग्रह आयोजित करने का प्रण लिया। इस सत्याग्रह के लिए लंबी तैयारी की गई। इसी सत्याग्रह के लिए आयोजित सम्मेलन के पहले दिन 25 दिसंबर 1927 को मनुस्मृति के चुने हुए हिस्सों को बापू सहस्त्रबुद्धे ने हवन कुंड की अग्नि के हवाले किया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मनुस्मृति के उन हिस्सों को बापू सहस्त्रबुद्धे को सौंप रहे थे। यह जाति उन्मूलन के लिए ब्राह्मणवादी विचारधारा पर चोट करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रतीकात्मक कदम था। इस दिन का इस रूप में ऐतिहासिक महत्व है। बाद में महाड़ सत्याग्रह न हो सका क्योंकि ब्राह्मणवादी ताकतों ने ब्रिटिश कोर्ट में स्थगित आदेश ले लिया था और कलेक्टर ने स्वयं सम्मेलन में आकर एक भाषण दिया जो वास्तव में कानून ना तोड़ने की धमकी थी। इसके बावजूद सम्मेलन के बहुत इसके बावजूद भी सम्मेलन के बहुमत ने निर्णय लिया कि कानून तोड़कर भी सत्याग्रह किए जाए। लेकिन सम्मेलन के तीसरे दिन सुबह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के प्रस्ताव पर यह निर्णय लिया गया कि ब्रिटिश सरकार व कानून के विरुद्ध नहीं जाना चाहिए। सम्मेलन का समापन एक प्रतीकात्मक जुलूस के साथ हुआ। इसके बाद करीब दस वर्ष तक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ब्रिटिश अदालत के फैसले के खिलाफ केस लड़ते रहे। अंत में बॉम्बे हाईकोर्ट ने फैसला दिया कि दलित को चार दलित को।
चवदार तालाब में पानी पीने का हक है, क्योंकि वह सार्वजनिक तालाब है और केस में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की विजय हुई, मगर तब तक वह महान विद्रोह समाप्त हो चुका था, जिसे गरीब मेहनतकश दलितों ने महाड़ में 1927 में शुरू किया था। इसके बावजूद मनुस्मृति दहन का प्रतीकात्मक महत्व था और यह दूसरे महाड़ सम्मेलन की उपलब्धि था। इस प्रतीकात्मक घटना ने दलित आबादी के बीच एक आत्मशक्ति पैदा करने और दिमागी गुलामी की बेड़ियों को तोड़ने में एक भूमिका निभाई। इस दौर में प्रतीकात्मक कदम का भी एक महत्व था, जो किसी भी दमित शोषित आबादी के आंदोलन के शुरुआत में होता है। लेकिन साथियों, आज हम महज प्रतीकात्मक कदमों के दौर में बहुत आगे जा चुके हैं। दलित आबादी का नवासी प्रतिशत कामगार है। ये कामगार समझते हैं कि जहां सम्मान की लड़ाई को लड़ना जरूरी है, वहीं यह भी सच है कि अपने आर्थिक और सामाजिक हकों को हासिल किए बिना सामाजिक सम्मान की लड़ाई भी अधूरी रहेगी। वे अपने भौतिक अधिकारों के लिए भी सड़कों पर उतरते रहेंगे। 1907 में महान अय्यंकाली के विद्रोह से लेकर बाइकोल सत्याग्रह, तेलंगाना, तेभागा, पुनपा, वायलार के खेतीहर दलित मजदूरों के संघर्ष और फिर देश के अलग अलग हिस्सों में 1960 और 1970 के दशक में सवर्ण जमींदारों के खिलाफ दलितों के जुझारू संघर्षों तक जाति उन्मूलन की लड़ाई ने एक लंबा सफर तय किया। इस लड़ाई में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भी दलितों के बीच सम्मान और गरिमा का बोध स्थापित करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया और ब्रिटिश सरकार से कई कानूनी अधिकार व रियासत हासिल की। आज हम जिस मुकाम पर खड़े हैं, वहां केवल प्रतीकात्मक कदमों से काम नहीं चल सकता। आज दलित के सम्मान के लिए भी सिर्फ अर्जियां देने, मुकदमे लड़ने और सरकार को ज्ञापन देने से ज्यादा कुछ नहीं होने वाला है और सड़कों पर लड़ने की जरूरत है। क्या अदालतों में गरीब दलित आबादी के लिए न्याय है? क्या दलित विरोधी उत्पीड़न में कानूनी मुकदमे और अर्जियों से कोई कमी आई है? क्या अस्मितावादी राजनीति करने वाले तथाकथित दलित चुनावी और गैर चुनावी दल वोट बैंक और प्रतीकात्मक मुद्दों से आगे जाते हैं? नहीं। ऐसे में मनुस्मृति दहन की वर्षगांठ के मौके पर हमें क्या संकल्प लेना चाहिए? हमें आज एक ऐसे जाति उन्मूलन आंदोलन की आवश्यकता है जो कि सड़कों पर लड़ने की ताकत रखता हो, जो मेहनतकश की वर्ग एकजुटता खड़ी कर ब्राह्मणवादी और पूंजीवादी ताकतों से लड़ने की कुव्वत रखता हो, जो मेहनतकश आबादी में व्याप्त जातिगत पूर्वाग्रहों के विरुद्ध एक लंबा प्रचार और शिक्षण चला सकता हो। आज पूंजीवादी और ब्राह्मणवादी का गठजोड़ सत्ता में बैठा है।
जो मजदूर मेहनतकश लोगों को लूट रहा है, जिसका एक अच्छा खासा हिस्सा है गरीब दलित आबादी, पिछड़ी जाति की आबादी, स्त्रियां और आदिवासी। सत्ता में बैठे पूंजीवादी, ब्राह्मणवादी, जातिवादी, अस्मितावादी अपने वर्ग हितों पर एकजुट हैं, लेकिन जो लुट रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, जिनके खिलाफ उत्पीड़न हो रहा है, वे बटे हुए हैं। ऐसे में हमें एक ऐसा जाति विरोध आंदोलन खड़ा करना होगा जो कि एकजुटता पर आधारित हो और कानून, अदालत, संवैधानिक व्यवस्था को लेकर किसी भ्रम का शिकार ना हो, जो अर्जियां देने और प्रतीकात्मक मुद्दों से आगे जाता हो। क्या पिछले कई दशकों से दलित मुक्ति और जाति उन्मूलन के आंदोलन के अस्मितावाद, प्रतीकवाद, सुधारवाद और कानूनवाद के गोल चक्कर में अटके रहने से पहले ही हम काफी नुकसान नहीं उठा चुके हैं। हमें इस गोल चक्कर से तत्काल निकलने की आवश्यकता है। आज के दिन एक जुझारू वर्ग आधारित जाति उन्मूलन आंदोलन खड़ा करने की शपथ लें।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।